अपने जनपस से जूड़ी हर खबर को देखनी के लिए इंडिया लाइव नियूस को तुरंट सब्स्राइब कीजे और साथी बैल आइकन को भी दबाईए फ्रोजबाद में थाना नार्खी पच्वान कॉलोनी से दुर्गव सरजन को गए लोगों ने जंगली फल खा लिये जिससे एक दरजन से अधिक लोग बीमार हो गए जिनको उपचार के लिए सरकारी ट्रॉमा सेंटर में भड़ती कराए गया आपको बता दें कि नहर के किनारे पच्वान कॉलोनी निवासी जागेश्वर की पत्नी सरलादेवी ने विगद नवरात्री में मा दुर्गा की प्रतिमा स्थापित कर नो दिन पूझा अर्षना की थी लेकिन मूर्ती का विसरजन नहीं किया था आज आसपास के लोगों को एकत्रित कर DCM के माध्यम से शुकवाबाद इस्तित नहर में विसरजन के लिए कह थे उसी दोरा नहर के किनारे जंगल में बच्चों ने कुछ पेर पर लगे फल को तोड़ लिया और खा लिया बच्चों के साथ साथ बड़े लोगों ने भी उसको खा लिया कुछ समय बाद ही फल खाने वाले लगबग 14-15 लोग एक साथ उल्टियां करने लगे जिससे विसरजन को गए लोगों में हलकंप मच गया वह बीमार लोगों को आनन्फानन में उपचार के लिए सरकारी ट्रामा सेंटर में भरती कराया जहां उनको उपचार किया गया एक साथ बच्चे बड़ों को बीमार होने की जानकारी होते ही कि बाल रोग विशेशक डॉक्टर एलके गुपता डॉक्टर आरके शर्मा ने बीमार बच्चों को उपचार शुरू कर दिया है देखे फ्रोजबाद से हमारे विशेट समवादाता करन कुमार किया खास रिपोर्ट क्या नाम है भी आपका मेरा वीनूस नाम है यह क्या मामला है जिसके पैसे ट्रामा सेंटर पहुंचे लोगों प्यास लगी थी बच्चों को अब गई यह लोग भार प्यास का पानी पानी चलाया नहीं अंदर प्यास लगी कुछी लोग पहुंच गे बच्चे अब इन लेगा जी क्या चीए तो तोड़ गया लागे अच्छी लगे जवाद मा अच्छा आए ऐसा सबने खा लिया रहा है क्या खाया था पता नहीं एजी कोई अप्रोड जादी चीए उसका पर क्या मामना हुआ था को नहर के पास में तो कितने लोग इसमें पोईजन का सिकार हुए है पता नहीं में तो भई मैना गिंती दो अजिए परीदी नहीं मा के लाओं या अप्रोड वाट नहीं बताई गई यह है कि वहाँ किसी पेर से जनी पेर से इनोंने अपल तो तो पिखाया है इसके उप्रां जाने सबी लोगों को उन्टी और फुस्टों को दस्तु नास्तू हो ज़िए उस्टों को पेटमाइद क सब्सक्राइब करना है तब जाकर हम बोलेंगे इनको थैंक्यू तो जल्दी कीजिए ना